नमस्कार उज्जैन, मैं सिमरन तिरवार स्वागत करती हूं आप सभी का अभय न्यूज के 7 मार्च सोमवार शाम के बुलेटिन में। चलिए देखते हैं उज्जैन शहर की आज की कुछ खास खबरें। देवास के युवक आकाश सागते ने नागझिरी पुलिस पर आरोप लगाया है कि उसने छलपूर्वक उसकी पत्नी को ससुराल वालों को सौंप दिया है। दरअसल आकाश ने पार्श्वनाथ सिटी में रहने वाली रितिका बोरीवाल से लव मैरिज की थी। एमबीए की पढ़ाई कर चुकी रितिका के पिता नरेंद्र बोरीवाल इस शादी को मानने को तैयार नहीं है। 11 फरवरी को नागझिरी पुलिस इंदौर से आकाश सांगते और रितिका को पकड़कर लाई थी और रितिका को उसके परिवार वालों को सौंप दिया था। इधर आकाश का आरोप है कि थाने में उसके साथ मारपीट की गई और अस्सी हजार रुपए भी लिए गए हैं। पुलिस ने साफ किया कि रितिका अपने माता पिता के साथ रहेगी। आकाश ने पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा कि नागझिरी पुलिस और रितिका के पिता नरेंद्र बोरीवाल पर कार्रवाई करने की मांग है।
टीआई साहब ने हमारे साथ मारपीट करी, मेरे साथ मारपीट करी, जिसका मेरा मेडिकल भी हो चुका है एसपी ऑफिस में। अभी तक सर उसमें कोई जांच में कोई पुष्टिकरण हुआ नहीं है।
फिलहाल क्या मांग है आपकी, क्या चाहते हैं?
मेरी मांग है कि मेरी वाइफ को मेरे सामने बिठा के हम दोनों के स्टेटमेंट कराए जाएं, और अगर मेरी वाइफ मेरे साथ जाना चाहेगी तो मैं ले जाऊंगा उसको, या फिर अपने माँ बाप के साथ जाना चाहेगी तो मेरा कोई इस पर जो ज़बरदस्ती।
अभी कहाँ है आपकी पत्नी और क्या स्थिति है?
मेरी पत्नी अभी उसके घर वालों के साथ है, उसको मेरे से ना ही बात करने दे रहा है ना ही मिलने दे रहा है।
प्रेस वार्ता के बाद सूचना पर आकाश और उसके साथी दानी गेट स्थित रितिका के चाचा के घर पहुंचे, जहां वे ताले में बंद थी। इसकी सूचना आकाश ने पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने आकाश को कंट्रोल रूम भेज दिया। कंट्रोल रूम पर पुलिस अधिकारियों ने आकाश की बात सुनी और उसे उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया। लेकिन आकाश पत्नी से मिलने की जिद में साथियों के साथ धरने पर बैठ गया। कुछ देर बाद माधवनगर पुलिस ने सभी को खदेड़ दिया।
सर मैं अभी हंड्रेड डायल लेके और पुराने जो हमने आवेदन दिए थे जो प्रशासन को, एसपी साहब वगैरह को, वो लेके हम लड़की के घर गए थे। वहाँ पे एक हंड्रेड डायल पुलिस वाले गए और उस लड़की को ताले में बंद कर रखा है और उसको नीचे नहीं आने दे रहा है। मैंने वहाँ पे बोला कि मेरी वाइफ को मेरा थाने पे लेके चलो आप और वहाँ पे स्टेटमेंट लो उसके, तो उसको सर वहाँ पे थाने पे लेके नहीं गए वो। उसके बाद हम एसपी ऑफिस आए, एसपी ऑफिस आके हमने गुहार लगी, धरने पे बैठे। यहाँ पे पुलिस वालों ने हमारे साथ धक्का धुमी करी और अंदर केस प्रकरण दर्ज करने की उन्होंने धमकी दी हमको।
पत्नी द्वारा मारपीट की शिकायत थाने में करने से पति इतना नाराज हो गया कि उसने खुद का ही गला ब्लेड से काट दिया। पुलिस हिरासत में युवक को जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है। एकता नगर में रहने वाला 28 वर्षीय संदीप पिता कैलाश कुशवाहा की पत्नी तुलसी सोमवार को नीलगंगा थाने पर पति द्वारा मारपीट किए जाने की शिकायत लेकर पहुंची थी। इसकी सूचना जब संदीप को लगी तो वो भी थाने पहुंच गया और वहां पहुंचकर ब्लेड से खुद के गले पर वार करने लगा। ये देख वहां हड़कंप मच गया। पुलिस ने उसे रोका और जिला अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां उसकी हालत ठीक बताई जा रही है। सूत्रों के अनुसार युवक नशे में था। मामले में पुलिस ने महिला की शिकायत पर युवक के खिलाफ घरेलू हिंसा का प्रकरण दर्ज किया है।
रिपोर्ट आई है जिसमें एक पत्नी अपने पति के खिलाफ मारपीट की और अन्य धाराओं की रिपोर्ट कर रही है, जिससे क्षुब्ध होकर के उसके पति ने अपने आप को नुकसान या चोट पहुंचाने की कोशिश की, जिसे तत्काल हॉस्पिटलाइज किया गया। वर्तमान में उसकी हालत ठीक है।
सनावद से भगवान महाकाल के दर्शन करने उज्जैन आ रहे चार दोस्तों की कार भेरू घाट के पास खाई में गिर गई। यहाँ भर रहे नाले में बुरी तरह से फंसे होने से के चलते एक युवक बाहर नहीं निकल सका, जिससे उसने दम तोड़ दिया, जबकि तीनों घायलों को नजदीक अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
सनावद से चार दोस्त राम, पिता छोगालाल बिरला, गणेश बिरला, महेंद्र बिरला और विनोद कार से भगवान महाकाल के दर्शन करने उज्जैन आ रहे थे। भैरू घाट से आगे निकलते ही फॉरेस्ट गेट के पास स्थित नाले में उनकी कार पलट गई। हादसे में कार की आगे की सीट पर बैठा राम अंदर ही फंस गया। वहां से गुजर रहे वाहन चालकों ने घटना की सूचना पुलिस को दी। काफी देर बाद पुलिस की पेट्रोलिंग टीम मौके पर पहुंची, जिसके बाद घायलों को बाहर निकाला गया। नाले में गाड़ी के अंदर औंधे मुंह फंसने से राम का दम घुट गया, जिससे उसकी मौत हो गई। जांच में सामने आया कि कार क्रमांक एम पी शून्य नौ सी एस छह आठ तीन पाँच महेंद्र बिरला चला रहा था। राम भी उसके साथ ही आगे की सीट पर बैठा था, जबकि दोस्त विनोद और गणेश पिछली सीट पर बैठे थे। घायल महेंद्र ने पुलिस को बताया कि जिस नाले में कार पलटी थी वहां पानी बहुत था। वह जब कार से निकले तो राम नहीं दिखा। बाद में जाकर देखा तो वह औंधे मुंह कार में ही पानी में पड़ा था। जब तक उसे कार से निकाला उसकी मौत हो चुकी थी। मृतक राम बिरला की सनावद में कपड़े की दुकान है। रात में वह परिवार को महाकाल दर्शन करने जाने का कहकर उज्जैन के लिए निकला था। महेंद्र भी कपड़ा व्यापारी है, जबकि विनोद की मिठाई की दुकान है। गणेश फिलहाल कुछ काम नहीं कर रहा है। पुलिस ने मर्ग कायम किया है। हादसे की लापरवाही को लेकर जांच की जा रही है।
इंस्टाग्राम से शुरू हुई लव स्टोरी का अंजाम ऐसा हुआ कि प्यार की हवा निकल गई। सारे रिश्ते नाते तोड़ शादीशुदा महिला महाराष्ट्र पहुंच गई। घूमते घूमते जोड़ा मंदिरों की नगरी उज्जैन पहुंच गया। कहानी में ट्विस्ट तब आया जब पति भी दोनों का पीछा करते हुए उज्जैन आ गया और जिस होटल में दोनों रुके थे वहां पहुंच गया। पति को सामने देख पत्नी और उसके प्रेमी के होश उड़ गए। इश्क की कहानी इंस्टाग्राम से शुरू हुई और पर्दाफाश होने पर थाने में द एंड हो गया। ये ऑनलाइन प्रेम कहानी शुरू हुई आठ महीने पहले, जहां हरियाणा की रहने वाली एक बच्चे की मां को महाराष्ट्र के शाहदा के रहने वाले समीर पिता मंगल से इश्क हो गया। दोनों के बीच बातचीत शुरू हुई और जल्दी ही दोस्ती प्यार में तब्दील हो गई। प्यार की बातें फिर लंबी चलने लगी। रात दिन बातों का सिलसिला शादी तक पहुंच गया। एक दिन अचानक प्रेमी से मिलने उसकी प्रेमिका शाहदा पहुंच गई। दोनों अलग अलग शहरों में घूमते हुए बस से उज्जैन आ गए। इस लव स्टोरी में पति का ट्विस्ट आ गया। दरअसल प्रेमी जोड़े को भनक ही नहीं थी कि महिला का पति उसका पीछा कर रहा है। जैसे ही वो होटल में ठहरे तो पति ने भी एंट्री मार दी। इसके बाद हाई वोल्टेज ड्रामा शुरू हो गया, लेकिन पति ने नीलगंगा पुलिस को फोन घनघना दिया, जिसके बाद पुलिस दोनों को थाने ले आई। इसके बाद सोमवार दोपहर में फरीदाबाद पुलिस की टीम उज्जैन पहुंची और उन्हें अपने साथ ले गई।
महिला ने पुलिस को बताया कि उसका पति मैकेनिक है, लेकिन घर में रुपये नहीं देता। उसकी दो साल की बेटी है। हमारी शादी वर्ष 2016 में हुई थी, लेकिन वो दहेज के लिए प्रताड़ित करता था। उसकी शिकायत की तो उसने समझौता कर लिया, लेकिन कुछ दिन बाद फिर से मारपीट करने लगा। वहीं महिला का प्रेमी समीर टूर एंड ट्रेवल्स में काम करता है। दरअसल महिला के पति ने उसकी गुमशुदगी की सूचना हरियाणा के फरीदाबाद में दर्ज करवाई है। नीलगंगा पुलिस ने महिला की सूचना फरीदाबाद पुलिस को दी, जिसके बाद उन्हें लेने के लिए फरीदाबाद पुलिस की एक टीम यहां पहुंची थी। समाज सेवी महेश सितलानी को विश्व सिंधु सेवा संगम का जिला अध्यक्ष बनाया गया है। सोमवार को उनकी नियुक्ति की घोषणा होने के बाद सिंधी समाज में हर्ष छा गया।
मुंबई से उज्जैन आए विश्व सिंधु सेवा संगम के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर राजू वी मनवानी ने उज्जैन में घोषणा की। मनवानी भगवान झूलेलाल की निर्माणाधीन प्रतिमा का अवलोकन करने आए थे। सिंधी समाज के उज्जैन में चल रहे कार्यों को देखकर उन्होंने खुशी जाहिर की। दीपक बेलानी को संगम का सचिव बनाया गया। विश्व सिंधु सेवा संगम सिंधी समुदाय की सबसे बड़ी संस्था है और इसकी पिचहत्तर देशों में शाखाएं हैं। मनवानी ने समाज सेवियों के साथ मीटिंग की और मूर्ति स्थापना के समय उज्जैन आने का भरोसा भी दिलाया।
विश्व सिंधु सेवा संगम एक बहुत बड़ी संस्था है जो 123 देशों में कार्यरत है। उसके अंतर्राष्ट्रीय चेयरमैन राजू भी मनवानी जी उज्जैन आए थे और उनने मुझे सेवा का मौका दिया कि आप उज्जैन में जो समाज की धारा है, मुख्य धारा है और पूरी दुनिया के सिंधी जो है एकजुट हो, उसके लिए उज्जैन का प्रतिनिधित्व करने का मौका मुझे दिया है।
नागदा की हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में 24 फरवरी को 48 लाख की एक्सरे फिल्म लूटने वाले छह आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनसे लूटी गई फिल्में और दो स्कॉर्पियो भी जब्त की गई है।
दरअसल जौनपुर के रहने वाले संजय जायसवाल साथ ही अजीत कुमार सिंह और जितेंद्र पंडित के साथ हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में रहते हैं। ये लोग गुजरात की तोलानी गैस पाइपलाइन कंपनी में रेडियोग्राफर का काम करते हैं। 24 फरवरी को संजय काम कर रहा था, अजीत और जितेंद्र सोए हुए थे। इसी बीच तीन से चार लोग अचानक मकान में घुस आए। इन्होंने तीनों को घेरकर जमीन पर बैठा दिया और बोले कि अगर चिल्लाए तो गोली मार देंगे। फिर इन लोगों ने 40 पेटियों में रखी बत्तीस सौ नगर एक्सरे फिल्म उठा ली। इसके साथ ही मकान में रखे बाईस हजार रुपए भी ले लिए। कमरे के बाहर रखा होंडा कंपनी का जनरेटर भी इन्होंने उठाकर बाहर खड़ी स्कॉर्पियो में रख लिया। फिर तीनों को एक कमरे में बंद कर बदमाश भाग गए। करीब 48 लाख रुपए कीमत की एक्सरे फिल्म की चोरी होने से सनसनी फैल गई थी। पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर टोल नाकों के फुटेज निकलवाए तो स्कॉर्पियो यूपी आठ एक बी क्यू दो दो सात तीन और यूपी आठ एक बी आर पाँच छह दो पाँच उज्जैन तरफ जाती दिखाई दी। ये वाहन अलीगढ़ के शुभम बंसल और सौरभ बंसल के नाम रजिस्टर्ड थे, लेकिन ये लोग अनूप शहर में रह रहे थे। शुभम और सौरभ वाहन किराए पर देते हैं और इन वाहनों को अनूप शहर के दीपक शर्मा, ललित गोयल ने मेहंदीपुर बालाजी और खाटू श्याम के लिए बुक कराया था। इन वाहनों को ड्राइवर अनूप शहर के कैलाश सैनी और ब्रजेंद्र कुमार शर्मा ले गए थे। इन सभी को पुलिस ने उठाया तो वारदात का खुलासा हुआ। एएसपी आकाश भूरिया के मुताबिक ललित गोयल की योजना के अनुसार दीपक शर्मा, विपिन शर्मा, राहुल भारद्वाज तेईस फरवरी को उज्जैन पहुंचे और होटल में ठहर गए। 24 फरवरी को ये लोग नागदा गए और लूट की वारदात कर यूपी लौट गए। पुलिस ने दीपक शर्मा के घर से एक्सरे फिल्म, जनरेटर और दोनों स्कॉर्पियो को जब्त कर लिया है। सभी छह आरोपियों के खिलाफ लूट का प्रकरण दर्ज किया है।
दोनों आरोपियों को जो वाहन चालक थे दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है और वाहन दोनों जब्त कर लिए हैं। जो मसरूका गया था, जो करीब बत्तीस सौ फिल्म है, चालीस पेटी है जिसमें बत्तीस सौ फिल्म है। फिल्म माने इसमें रील है जो गैस पाइपलाइन के अंदर जॉइंट होता है, वहाँ पे इनके द्वारा एक्सरे किया जाता है, उसकी फिल्म बनती है, उससे काफ़ी महंगी है, मतलब पंद्रह सौ रुपये की खरीदी है उनकी, तो बत्तीस सौ रील की कीमत करीब अड़तालीस लाख रुपए हुई और इनका जो एक्स्ट्रा खर्चा अलग रहता है। तो इस प्रकार से ये घटनाक्रम हुआ जिसमें अभी मुख्य जो आरोपी हैं एक दीपक शर्मा है, ललित गोयल है, जो अभी हम लोग की पकड़ से दूर है क्योंकि वहाँ पुलिस गई थी, जब तक पता लगाई तब पुलिस की आमद रफ्त पाकर ये लोग वहाँ से लापता हो गए हैं। ललित गोयल, विपिन शर्मा, राहुल भरद्वाज, दीपक शर्मा और अन्य एक दो लोग और भी हैं इसमें। अब इनकी गिरफ्तारी के उपरांत आगे और भी आरोपी इसमें बढ़ेंगे।
Galaxy Square, a complete lighting solution, एक स्थान सो समाधान। आपके लाए हैं सबसे कम रेट में best quality lights and accessories, LED lights, LED panel, Savic western, Vinay anchor switch, heavy quality rope light and all accessories जो चले सालों साल। Surya, Bajaj, Orient, blue ceiling fan, cooler motor, geyser जो आप एक बार लगाएंगे तो सालों की छुट्टी पाएंगे। होलसेल रेट में उपलब्ध है LED flood light, LED street light, LED par light, LED series, all decoration items and handmade series. आपका 40 सालों का विश्वास हमारे साथ। गैलेक्सी स्क्वायर 1982 से शहर को दे रहा है complete light solution. Wholesale and retail rates are available for all electrical goods. Galaxy Square, C six, Pandit Deendayal complex, Savi road, Ujjain. Contact nine seven five two eight four three eight five two.
Shri Mahakaleshwar मंदिर में सोमवार को खनिज साधन एवं श्रम विभाग मंत्री बृजेंद्र प्रताप सिंह दर्शन के लिए पहुंचे। उन्होंने गर्भगृह में 15 मिनट तक दर्शन एवं पूजन किया। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए राज्यपाल के अभिभाषण पर हुए घटनाक्रम को लेकर जीतू पटवारी को आड़े हाथों लेते हुए उनकी इस हरकत को बचकानी और दुर्भाग्यपूर्ण बताया। दरअसल मंत्री परिवार सहित मंदिर पहुंचे थे। दर्शन के बाद महाकाल मंदिर प्रबंधन समिति की ओर से उनका सम्मान किया गया। इस दौरान उन्होंने कहा कि बाबा का आशीर्वाद लेने आता रहता हूं। जीतू पटवारी द्वारा राज्यपाल के अभिभाषण का विरोध करने के सवाल पर वे बोले, यह अच्छा आचरण नहीं है, यह हल्की और बचकानी हरकत है। सिंह ने पटवारी के विरोध को दुर्भाग्यपूर्ण बताया। आपको बताते चले कि 15वीं विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो गया है। बजट सत्र शुरू होने से पहले सोशल मीडिया पर राव विधायक जीतू पटवारी ने राज्यपाल के अभिभाषण के बहिष्कार की बात कही थी और यही विरोध जीतू पटवारी को भारी पड़ गया, जिस पर गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने आपत्ति दर्ज कराई थी, जिसका समर्थन करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि अभिभाषण का बहिष्कार पार्टी का फैसला नहीं है।
अब वो तो कमलनाथ जी ने भी उसकी निंदा की है और सभी लोग उसकी निंदा कर रहे हैं कि आज राज्यपाल गवर्नर का कोई भी अभिभाषण हो या राष्ट्रपति जी का अभिभाषण हो, इस पर कोई भी बहिष्कार नहीं करता, उसको सब कोई सुनते हैं और इस पर यदि कोई बात करनी है तो चर्चा में वो विषय आते हैं, लेकिन इस तरह से बहिष्कार करना निंदनीय है।
ये तो परिवार एक है और हरदम आते रहते हैं, उसी है।
सर एमपी बजट कैसा रहेगा इस बार?
बहुत अच्छा रहेगा और माननीय मुख्यमंत्री जी ने सब चीज़ का समावेश किया है और बहुत अच्छा बजट आएगा।
इसी क्रम में शाम को उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने भगवान महाकाल के दर्शन किए। महाकाल मंदिर प्रबंधन समिति ने उनका सम्मान किया। मीडिया से चर्चा में उन्होंने कहा कि देश की सुरक्षा और संप्रभुता बनी रहे, यही कामना भगवान से की है।
महाकाल में सोमवार को आना ये तो प्रभु का हुक्म से ही होता है और यहाँ दर्शन करके बहुत मज़ा आया। मैं कहूँगा कि महाकाल खुद बुलाते हैं, खुश आशीर्वाद देते हैं। देखिए जी, जहाँ महाकाल में उपस्थित हों, जहाँ प्रभु के आशीर्वाद का नशा हो, ये सवाल सब छोटे हो जाते हैं।
नगर निगम के पीएचई विभाग में एनओसी देरी से देने को लेकर सोमवार को हंगामा हो गया। कार्यालय में लोगों की भीड़ लगी रही और कर्मचारी एनओसी देने में देरी कर रहे हैं। इसके चलते लोग नाराज हो गए। आवेदकों ने आरोप लगाया है कि पहचान और पैसे वालों को एनओसी तत्काल जारी किया जा रहा है।
दरअसल नगर निगम ने नामांतरण अनिवार्य कर दिया है। इसके तहत विभिन्न विभागों से एनओसी लेना अनिवार्य कर दिया है। शहर की अलग अलग कॉलोनियों में रहने वाले एनओसी के लिए लगातार आवेदन कर रहे हैं। कायदे से दो दिन के भीतर एनओसी जारी हो जाना चाहिए, लेकिन पंद्रह पंद्रह दिन बाद भी ये नहीं दी जा रही है। हर दिन लगभग 400 आवेदन आ रहे हैं। इसके चलते देवास गेट स्थित पीएचई कार्यालय में रोजाना काफी लोग पहुंच रहे हैं, लेकिन उन्हें 15 से 20 दिन तक टाला जा रहा है। सोमवार को इसके चलते ही पीएचई कार्यालय में हंगामा हो गया। लोगों ने पीएचई प्रभारी वाई के निगम से बात की और एनओसी जारी करने की मांग की। एनओसी लेने आए आवेदक आदित्य नारायण ने बताया कि उन्होंने 21 फरवरी को आवेदन किया था, लेकिन 7 मार्च तक एनओसी जारी नहीं की गई। चर्चा है कि पहचान और पैसे वालों से 500 रुपए लेकर एनओसी दी जा रही है।
विगत माह में इक्कीस तारीख को मैंने यहाँ पे अप्लाई किया था और आज दिनांक तक मैं, जबकि ये मेरा तीसरा चक्कर है, आज तीसरे चक्कर में मेरे को अभी तक एनओसी का कोई ठौर ठिकाने नहीं है कि बनी भी है कि नहीं है। यहाँ पे कोई भी मतलब दस्तावेज नहीं है प्रॉपर जिसके हिसाब से अपन बोल सकें कि हाँ भैया यहाँ पे मैं ढूंढूंगा तो मेरा नाम मिल जाएगा। रजिस्टर में इन्होंने इस हिसाब से एंट्री की हुई है कि तीन तारीख की एंट्री भी वहाँ पे की हुई है और इक्कीस तारीख की भी एंट्री की हुई है।
आवेदक राजेश बटवाल ने बताया कि कर्मचारियों ने पूरी नस्ती मेरे हाथ में दे दी और कहा कि जाकर सील ठप्पा लगवा कर लाओ। बटवाल के मुताबिक वह 10 से 12 दिन से परेशान हो रहे हैं। मेरिट पर काम होना चाहिए। पूरी दुनिया कंप्यूटर पर जा रही है और पीएचई गर्त में है।
पूरी नस्ती इन्होंने सरकारी नस्ती मेरे हाथ में दे दी है, क्यों दे दी? अब ये बोल रहे हैं कि वहाँ पे जाके और आप सील ठप्पे लगवा के लाओ और जावक करवाओ। तो जावक करके यहीं के ही एक बाबू को बिठा के जब 500 दस्तावेज आपके बने तो आपको देना चाहिए। नाटक नोटंकी कर रहे हैं। चक्कर क्या है, इनकी नसों में भ्रष्टाचार घुस गया, इनका मन ही नहीं होता है एफओसी में कोई काम करने का। मेरिट पे होना चाहिए, मेरिट पे।
मुख्य क्लर्क जगदीश नामदेव ने बताया कि एनओसी अनिवार्य करने से भीड़ लग रही है। एनओसी जारी करने की एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस को फॉलो करने में सात दिन तो लगते ही हैं। आवक से लेकर जावक और उपयंत्री की रिपोर्ट के बाद ही एनओसी जारी होती है।
एक ये एनओसी है, नामांतरण नगर निगम में अनिवार्य कर दिया है, कमिश्नर साहब ने अनिवार्य कर दिया है। अनिवार्य करने के बाद क्या है कि हर आवेदन के अनुसार हम ये कार्रवाई कर रहे हैं। इसमें आवक होता है, मार्क अधिकारी से मार्क होता है पहले, इसके बाद आवक होता है, आवक होने के बाद उपयंत्री के पास जाती है, उपयंत्री फिर उसमें रिपोर्ट देते हैं अपनी, उस रिपोर्ट के अनुसार फिर जो है बिल सेक्शन में जाती है ऊपर, बिल सेक्शन जाने के बाद वहाँ से रिपोर्ट आने के बाद फिर एनओसी बनती है, फिर एनओसी रजिस्टर में चढ़ती है, इसके बाद फिर आवक होती है।
हाँ।
कम से कम पाँच सात दिन तो लग ही जाते हैं।
जी हाँ, पाँच सात दिन के बाद कई।
हाँ, ज़्यादा ज़्यादा लगते हैं उसमें। अभी ये सभी साहब ने कह दिया इस बात के लिए कि जिसके प्लाट है या जिस मकानों में लाइट नहीं है, जिस कॉलोनी में, उनकी जल्दी से जल्दी बना के दीजिए।
सोमवार शाम को जिला कोर्ट परिसर की पार्किंग में रखी पुलिसकर्मी की बाइक में कोबरा घुस गया। इससे वहां हड़कंप मच गया। काफी मशक्कत के बाद जब उसे पकड़ा गया तो लोगों ने चैन की सांस ली। दरअसल आरक्षक मुकेश ने शाम करीब चार बजे अपनी बाइक क्रमांक एम पी चार दो एम के सात सात शून्य नौ में सांप देखा। वो बाइक के अगले हिस्से में घुस गया था। सांप को देख वो सिहर उठे। उन्होंने तुरंत वन विभाग को सूचना दी, जिसके बाद वन विभाग की टीम और सांप पकड़ने वाले दिलीप शेर पहुंचे और सांप को पकड़ा तो वो कोबरा निकला, जिसकी लंबाई करीब चार फीट थी। उसे श्री सिंथेटिक्स के पास वन क्षेत्र में छोड़ दिया गया है। दरअसल कोबरा प्रजाति का सांप सबसे जहरीला होता है और मालवा में बहुतायत में पाया जाता है। सोमवार को दिन भर धूप ने तपाया और शाम को अचानक मौसम का मिजाज बदल गया। आसमान में बादलों ने अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई और तेज हवाएं चलने लगी। लोगों को उम्मीद थी कि बारिश होगी, लेकिन बादल बिना बरसे ही रह गए। इधर पारे ने भी छलांग लगाई है और दिन का तापमान 34 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। मौसम का मिजाज सोमवार शाम को फिर अलहदा हो गया। सुबह से दोपहर तक धूप ने लोगों को गर्मी के तल्ख तेवर का एहसास करवाया। वहीं शाम साढ़े चार बजे से मौसम बदला। आसमान में काली घटाएं छाने लगी। हवाओं ने बादलों का साथ दिया, जिससे मौसम खुशनुमा बन गया। इधर दिन और रात के तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। रविवार को अधिकतम तापमान तैंतीस दशमलव पाँच था, जो सोमवार को चौंतीस डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। वहीं रात के तापमान में बड़ा उछाल आया और तापमान 12 से बढ़कर 16 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग भोपाल के मुताबिक ठंडी हवाओं के कारण मौसम में बदलाव आया है। अभी दो से तीन दिन तक इसी तरह दिन और रात का तापमान कहीं कम तो कहीं ज्यादा होता रहेगा। नया सिस्टम 8 मार्च से एक्टिव होगा। इसके कारण प्रदेश के कुछ इलाकों में हल्की बारिश होने की संभावना है।
विक्रम विश्वविद्यालय का दीक्षांत अब हर साल शहर के जन्मदिन यानी गुड़ी पड़वा पर होगा। इस बार ये समारोह 2 अप्रैल को होगा। विक्रम संवत के शुभारंभ वाले दिन हो रहे समारोह में भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ को मानद उपाधि देने की तैयारी विश्वविद्यालय प्रशासन कर रहा है।
इस बार 2 अप्रैल को विक्रम संवत दो हज़ार उनासी की शुरुआत होगी। गुड़ी पड़वा या नव वर्ष प्रतिपदा या चैत्र प्रतिपदा से विक्रम संवत की शुरुआत मानी जाती है। शहरों का जन्मदिन मनाने के क्रम में अब हर साल गुड़ी पड़वा को उज्जैन का जन्मदिन मनाया जाएगा। इसी तरह हर साल गुड़ी पड़वा पर विक्रम विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह भी आयोजित किया जाएगा। कुलपति अखिलेश कुमार पांडे ने बताया कि राज्यपाल के आदेश के बाद अब हर साल गुड़ी पड़वा पर ही दीक्षांत समारोह आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। अगले साल ये कार्यक्रम बाईस मार्च को होगा। इस साल होने वाले कार्यक्रम के मुख्य अतिथि कैबिनेट मंत्री डॉक्टर मोहन यादव रहेंगे। बतौर विशेष अतिथि के लिए तीन नामों पर चर्चा चल रही है। इन पर जल्द ही निर्णय कर लिया जाएगा। राष्ट्रीय बार काउंसिल अध्यक्ष मनन मिश्रा कमाने के अध्यक्ष वैज्ञानिक भूपेंद्र पटवर्धन और बायोटेक विभाग के पूर्व सेक्रेटरी रेणु स्वरूप को आमंत्रण भेजे गए हैं। ये एक दो दिन में समारोह में आने या नहीं आने की सहमति देंगे। इधर सूत्रों ने बताया कि भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ को मानद उपाधि देने की तैयारी विश्वविद्यालय कर रहा है।
गुड़ी पड़वा बहुत ही विशेष दिन है इस विश्वविद्यालय के लिए, इसलिए निश्चित किया गया है कि उसी दिन ये कार्यक्रम कराया जाएगा। और वो महामहिम की भी इच्छा थी कि हर विश्वविद्यालय अपने ऐतिहासिक दिन पर अपना कॉन्वोकेशन कराए, इसलिए ये तिथि निर्धारित की गई है। अब हर बार जो है गुड़ी पड़वा के दिन पे ये कार्यक्रम होगा। इस कार्यक्रम में उम्मीद की जा रही है कि हमारे तीन अतिथियों को अप्रोच किया गया है, जिसमें रेणु स्वरूप, डॉक्टर रेणु स्वरूप हैं, वो डॉक्टर भूपेंद्र पटवर्धन जी हैं, डॉक्टर मनन मिश्रा जी भी हैं। इन तीनों में से जिसका भी एक दो दिन में फाइनल हो जाएगा उसको अतिथि के रूप में हम लोग आमंत्रित करेंगे और वो दीक्षांत भाषण भी देंगे।
भुगतान नहीं मिलने से परेशान मिल मजदूर आगर रोड स्थित कोयला फाटक पर पिछले बारह दिनों से धरने पर बैठकर प्रशासन और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। मजदूरों की मांग है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार सरकार जल्द से जल्द उनके बकाया राशि भुगतान करे। गौरतलब है कि सरकार को लगभग सत्तावन करोड़ से अधिक की राशि मजदूरों को भुगतान करनी है। पिछले तीस सालों से अपने अधिकार के लिए लड़ रहे उज्जैन मिल मजदूर संघ के दो वर्ष पहले अपने भुगतान की उम्मीद बंधी थी, लेकिन प्रशासन की लेतलादी के चलते अब वे चिंतित है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2019 में प्रशासन को आदेशित किया था कि दो साल के अंदर मजदूरों की राशि भुगतान की जाए, लेकिन भुगतान नहीं किया गया और समय सीमा भी खत्म हो गई। इसके बाद कोर्ट ने प्रशासन पर 10 प्रतिशत पेनल्टी के साथ भुगतान के लिए अंतिम चेतावनी दी थी, लेकिन बावजूद इसके आज तक मजदूरों को उनका हक नहीं मिल सका है। इसके चलते मजदूर 24 फरवरी से धरने पर बैठ गए हैं। उनका कहना है कि जब तक भुगतान नहीं होता है प्रदर्शन जारी रहेगा। हालाँकि कलेक्टर आशीष सिंह ने उन्हें जल्द से जल्द भुगतान का आश्वासन दिया है। कलेक्टर के आश्वासन से असंतुष्ट मजदूर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए हैं।
ये सरकार और जिला सरकार और Madhya Pradesh सरकार की नाकामी की उजागर है। उस बात को लेके हमने अभी 23 मार्च को हमारे वकीलों के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट प्रस्तुत किया है और उसी बात को लेकर कि इस देश के अंदर सर्वोच्च न्यायालय का मजाक उड़ाया जा रहा है। इस प्रजातंत्र में सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का पालन हो और अति शीघ्र मजदूरों का भुगतान मिले। और हम मजदूर भाइयों को भी ये बताना चाहते हैं कि जिनने अपने कागजात जमा नहीं करें वे अति शीघ्र उज्जैन मिल मजदूर संघ में अपने कागजात जमा कर दें ताकि उनका हम हिसाब बनाकर भेज सकें।
क्रॉकरी बेचने वाला वृद्ध बीती रात घर की सीढ़ियों से फिसल गया, जिससे वो गंभीर घायल हो गया। अस्पताल में इलाज के दौरान बुजुर्ग ने दम तोड़ दिया। मामले में जीवाजीगंज थाना पुलिस ने मर्ग कायम किया है। पीपली नाका पर रहने वाले बहत्तर वर्षीय मोहनलाल पिता कन्हैया लाल बीती रात घर की सीढ़ियों से फिसल गए। छत से उतरते वक्त उनका पैर फिसल गया था। दुर्घटना के बाद गंभीर हालत में वृद्ध को जिला अस्पताल लाया गया, जहां इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। मामले में जीवाजीगंज थाना पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम करवाया है। वृद्ध फेरी लगाकर क्रॉकरी बेचने का काम करते थे। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
और अब खबरें दे दनादन। कलेक्टर आशीष सिंह ने गेहूं खरीदी के लिए किसानों के रकबे के सत्यापन का निर्देश दिया है। अब तक एक लाख किसानों ने पंजीयन कराया है। कलेक्टर ने कहा कि रकबा सत्यापित नहीं होने से पुराना गेहूं भी खरीद लिया जाता है, इससे शासन को नुकसान होता है। बाल श्रम अधिनियम की जानकारी देने के लिए कलेक्टर ने वर्कशॉप आयोजित करने का आदेश दिया है। कलेक्टर की अध्यक्षता में हुई मीटिंग में स्टेक होल्डरों के लिए वर्कशॉप आयोजित करने का कहा है ताकि उन्हें अधिनियम की जानकारी हो सके। छात्रवृत्ति के नवीन आवेदन पोर्टल पर दर्ज करने का आदेश राज्य शासन ने दिया है। पोर्टल पर दर्ज होने के बाद ही छात्रवृत्ति मिल सकेगी। पात्र हितग्राहियों को ग्रामीण क्षेत्र में भूखंड दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना के तहत ये भूखंड मुहैया कराए जाएंगे।
मंगलवार को शहर में जल प्रदाय नहीं होगा। पीएचई द्वारा संधारण कार्य के चलते ये निर्णय लिया गया है। बुधवार से नियमित जल प्रदाय होगा। तो आपने देखा अभय न्यूज का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक है तो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे इसी समय। नमस्कार।